दोस्तों, लॉन्च हुआ छोटे किसानों के लिए आइसर का छोटा कल्टीवेटर स्पेशलिस्ट ट्रैक्टर। अगर आप ट्रैक्टर को भाड़ा किराया या फिर कहीं भी चलाना चाहती हैं तो ये ट्रैक्टर पर आपको अच्छा खासा मुनाफा मिलने वाला है, क्योंकि कंपनी ने इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया है मीडियम किसानों के लिए सबसे बेस्ट फीचर्स के साथ में। और इस ट्रैक्टर पर जो आपको डीजल खपत मिलने वाली है बहुत ही कम मिल जाती है, जिसके चलते इस ट्रैक्टर पर आपको अच्छा खासा मुनाफा भी होने वाला है। और दोस्तों, इस ट्रैक्टर से आप ट्रॉली या फिर कल्टीवेटर या फिर रोटावेटर कोई भी चला सकते हैं। आपका ट्रैक्टर हर इंप्लीमेंट पर बेहतर परफॉर्मेंस के साथ में अच्छा माइलेज भी देने वाला है, क्योंकि इस ट्रैक्टर पर जो आपको इंजन मिलने वाला है, कंपनी ने इसमें इंजन जो यूज़ किया है ट्रॉफी की तरफ से भरोसेमंद आने वाला सैमसंग का इंजन देखने को मिलने वाला है, जिसमें कंपनी दे रही है टोटल वाटर कूल्ड दमदार इंजन। और इसमें आपको तीन सिलेंडर का वाटर कूल्ड दमदार इंजन यूज़ किया गया है। साथ में आपको ट्रैक्टर और पंप को पूरी तरह से मेंटेनेंस फ्री करने के लिए एक वाटर सेपरेटर, साथ में आपको माइक्रोबॉस का डबल डीजल फिल्टर देखने को मिलने वाला है। और इस ट्रैक्टर पर आपको फ्यूल सिस्टम के लिए माइक्रोबॉस के इनलाइन पंप का यूज़ किया गया है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ इसके इंजन की, तो इस ट्रैक्टर पर जो आपको इंजन मिलने वाला है, कंपनी दे रहा है तीन सिलेंडर का छत्तीस एच पी कैटेगरी के अंदर आने वाला वाटर कूल्ड दमदार इंजन, इसमें तेईस सौ पैंसठ सीसी का क्यूबिक कैपेसिटी देखने को मिलने वाला है। और इसमें आपको इंजन के 2000 रेटेड आरपीएम मिल जाती हैं। फुल्ली कांस्टेंट में आठ प्लस दो का सिंगल एंड डबल क्लच के साथ में सेंटर शिफ्ट और साइड शिफ्ट गियर बॉक्स देखने को मिलने वाला है, जो कि इस ट्रैक्टर के इंजन और ट्रांसमिशन साथ में लिफ्टिंग कैपेसिटी पीटीओ एचपी को टॉप फीचर्स के साथ में बना देने वाला है। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी ने इस ट्रैक्टर पर दिए है एक से बढ़कर एक फीचर्स, जैसे कि इस ट्रैक्टर पर आप कोई भी इंप्लीमेंट माउंट करना चाहते हैं, यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा तीन होल देखने को मिल जाते हैं और तीन होल आपको उस तरफ देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर मिलने वाले हैं फिल्टर। फिल्टर के साइज़ आप देख सकते हैं काफ़ी बड़े दिए गए हैं, इंजन और फिल्टर, डीजल फिल्टर, साथ में आपको वाटर सेपरेटर भी आपको यहाँ पर मिल जाता है, जो कि डीजल से पानी को बड़ी आसानी से अलग कर देता है। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी दे रहा है फ्यूल सिस्टम के लिए माइक्रोबॉस का इनलाइन पंप और इसमें आपको जो फैन वगैरह यूज़ किए गए हैं देख सकते हैं प्लास्टिक का टाइप में आपको मिल जाता है। बात कर लेते हैं इसके फ्रंट एक्सल की, तो फ्रंट एक्सल इसमें आपको जो मिलने वाला है कंपनी दे रही है नॉन एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल, जो कि स्ट्रेट ट्रैप में मिलने वाला है। और इसमें आपको जो स्टीयरिंग मिल जाती है कंपनी दे रही है पावर स्टीयरिंग और सादा स्टीयरिंग, जिसका हम रिव्यू कर रहे हैं। ये ट्रैक्टर सादा स्टीयरिंग में है, ऑप्शनल में अगर आप चाहें तो पावर ट्रैक्टर भी ले सकते हैं, इसमें आपको सिस्टम मिल जाता है। फ्रंट बम्पर आपको काफ़ी ज़्यादा बैटनेस वाला दिया गया है, जिससे कि इसके फ्रंट बम्पर बैटनेस होने से आप ट्रैक्टर को ट्रॉली वगैरह पर बड़े आसानी से यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको कोई भी फ्रंट लिफ्टिंग होने की प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी ने इस ट्रैक्टर पर जो स्पिंडल बनाकर दिए हैं गोल ग्रिप वाला देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर देख सकते हैं सिंगल रॉड मिलने वाली है, यानी कि सिंगल आर्म आपको मिल जाता है स्टीयरिंग वाला, डबल आर्म वाला आपको स्टीयरिंग वाला देखने को नहीं मिलता है, जैसे कि मैसी वगैरह पर मिलता था, इसमें आपको वो सिस्टम नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको मिल जाता है अल्टरनेटर, साथ में आपको ढाई किलो वाट का बारह वोल्ट दमदार सेल्फ मोटर दिया गया है। साथ में आपको जो अल्टरनेटर मिलने वाला है छत्तीस एम्पियर का मिलने वाला है।
दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी ने इंजन जो इसमें आपको यूज़ किए है टाफी की तरफ़ से भरोसेमंद आने वाला सिम्पसन का इंजन देखने को मिल जाता है और यह ट्रैक्टर आपको पूरा पूरा फाइव स्टार वेरिएंट पर देखने को मिल जाता है। साइड माउंट आपको बैटरी देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको पचहत्तर ए एच बारह वोल्ट की साइड माउंट बैटरी दी गई है, जिसमें आपको आइसर का थ्री में लोगो भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों देख सकते हैं, इसमें आपको जो फीचर्स दिए गए हैं काफ़ी बेहतरीन मिल जाते हैं और इसमें आपको ऑयल वाला ब्रेक दिया गया है। बात कर लेते हैं टायर की तो इसमें आपको जो टायर साइज़ मिलने वाला है गुडियर के साथ में छः जीरो जीरो सोलह का फ्रंट टायर साइज़। वहीं अगर बात की जाए इसके रियर टायर की तो इसमें भी आपको देख सकते हैं बारह चार अट्ठाईस का रियर टायर देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको गुडियर का टायर यूज़ किया गया है। इसमें आपको चारों टायर एम आर एफ़ के ना देकर गुडियर की कंपनी दे रही है और देख सकते हैं यहाँ पर आपको हाइड्रोमेटिक एंटी वाव मेंटेनेंस फ्री का स्टिकर भी देखने को मिल जाता है। साथ में आपको पार्किंग के साथ में इंडिकेटर जो कि हेलोजन वाला बाली मिल जाती है। ट्रैक्टर का पूरा लुक आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह का दिया गया है। ये है आइसर की तरफ़ से आने वाला आइसर तीन सौ तैंतीस फाइव स्टार दो हज़ार चौबीस लेटेस्ट मॉडल। बात कर लेते हैं ट्रैक्टर की पूरी लुक की और इसमें आपको जो ट्रांसमिशन मिलने वाला है, ट्रांसमिशन के साथ साथ ट्रैक्टर का ओवरव्यू दोस्तों देख सकते हैं ट्रैक्टर का लुक कुछ इस तरह का मिल जाता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर की लंबाई चौड़ाई वजन की, यानी कि डायमेंशन की। तो इसमें आपको जो ट्रैक्टर का व्हील बेस मिलने वाला है 1905 mm का मिल जाता है। साथ में इसमें आपको जो लेंथ मिलने वाली है चौंतीस सौ पचास mm की मिल जाती है। लेंथ इसमें आपको सोलह सौ पचासी एम की मिलने वाली है 360 mm का ग्राउंड की लेंथ मिल जाता है। टर्निंग रेडियस की अगर बात की जाए, इसमें आपको तीन हज़ार का एम मिल जाता है। साथ में इसमें आपको 1900 किलोग्राम का ट्रैक्टर का पूरा वजन और ट्रैक्टर पर चढ़ने के लिए सिंगल पैदान कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है। दोस्तों, ट्रैक्टर पर चढ़ने के बाद देख सकते हैं, व्यू कुछ इस तरह का दिया गया है, जो कि आपको काफ़ी बेहतरीन निकलने के लिए आपको अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप ट्रैक्टर पर बड़े आसानी से उतर सकते हैं और बड़े आसानी से चढ़ सकते हैं। इसमें आपको वो फीचर्स मिल जाते हैं। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें आपको जो सीट मिलने वाली है, काफ़ी बेहतरीन सीट का यूज़ किया गया है। इसकी सीट को आप आगे पीछे या फिर ऊपर नीचे भी कर सकते हैं और इसमें आपको जो फेंडर मिलने वाले हैं, फेंडर देख सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन मिल जाते हैं, जिससे कि पैसेंजर वगैरह बड़ी आसानी से बैठ सकता है। यहाँ पर आपको मोबाइल चार्जिंग के लिए ये प्लास्टिक का छोटा सा बॉक्स दिया गया है, जिसमें आप मोबाइल फ़ोन रखकर बड़े आसानी से चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, हाइड्रोलिक कंट्रोल के लिए लीवर का यूज़ किए गए हैं, जिससे कि आप हाइड्रोलिक कंट्रोल को बड़े आसानी से ऑपरेट कर सकते हैं। दोस्तों, बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के ट्रांसमिशन की, यानी कि गियर बॉक्स की। तो इसमें आपको full partial constant mesh gear box use किया गया है, जिसमें आपको सेंटर शिफ्ट गियर बॉक्स मिल जाता है, जिसमें आपको आठ प्रकार की आगे वाली स्पीड, वहीं दो प्रकार की पीछे वाली स्पीड मिल जाती है। दोस्तों, अगर बात की जाए इसकी और भी कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें आपको फोर स्पोक व्हील वाला स्टीयरिंग देखने को मिल जाता है। बीच में आपको थ्री में आइसर का लोगो भी देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें आपको डैशबोर्ड मिलने वाला है। डैशबोर्ड आपको एनालॉग प्लस डिजिटल का यूज़ किया गया है, जिसमें आपको गोल्ड टाइप में बड़े से डिजिटल का यूज़ किया गई है। साथ में आप देख सकते हैं यहाँ पर कंपनी दे रही है सिंगल पीस बोनट, साथ में आपको साइड माउंट साइलेंसर और सामने आपको थ्री स्टेज वल्व टाइप का एयर फिल्टर यूज़ किया गया है।
फ्यूल टैंक कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो इस ट्रैक्टर पर जो आपको फ्यूल टैंक मिलने वाला है 45 लीटर वाला फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। दोस्तों, ये तो होगा ट्रैक्टर के ऊपर की व्यू। बात कर लेते हैं पीछे के प्रोफ़ाइल की, साथ ही जानेंगे lifting capacity, PTO HP, PTO type. तो दोस्तों देख सकते हैं ट्रैक्टर पर आपको ब्रेक की हाउसिंग अलग से देखने को मिलने वाली है। यहाँ पर आपको मिल जाता है पीटीओ का लीवर, जो कि ऊपर नीचे करने पर डिसएंगेज और फिर डिसएंगेज होने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का फीचर्स ये काम करता है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पीटीओ वाला लीवर कुछ इस तरह से काम करता है, ऊपर नीचे करने पर इंगेज या फिर डिसएंगेज होने वाला है। जो कि देख सकते हैं मैं ऊपर से प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पर सिस्टम ऐसा हल रहा है, यानी कि ऊपर सिस्टम आपको जुगाड़बाजी कर कर बनाया गया है। पिछला भी देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है, जिसमें आपको थ्री पॉइंट लिंकेज दिए गए हैं टॉप लिंक को फंसाने के लिए। इसमें दोस्तों लोअर लिंक क्वालिटी की अगर बात की जाए तो लोअर लिंक क्वालिटी आपने भी नोटिस किया होगा, इसका आइसर का कोई भी ट्रैक्टर हो छोटा या बड़ा, सबसे ज़्यादा हैवी ड्यूटी लोअर लिंक का यूज़ किया जाता है इस कैटेगरी में अन्य ट्रैक्टर की अपेक्षा। तो दोस्तों देख सकते हैं अगर यही महिंद्रा ट्रैक्टर होता, कोई भी उनतालीस एच ट्रैक्टर, तो इतनी ही लोअर लिंक या फिर हैवी ड्यूटी हिच नहीं मिलती, आपने भी नोटिस किया होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो फेंडर मिलने वाले हैं, फिक्स्ड फेंडर का यूज़ किया गया है, डबल इनबोर्ड टाइप में रियल एक्सल देखने को मिल जाता है। देख सकते हैं लोअर लिंक क्वालिटी छत्तीस एच के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम बनाकर दिया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री पॉइंट लिंकेज मिल जाते हैं टॉप लिंक को फंसाने के लिए, जिससे कि आप टॉप लिंक को फंसा सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं लोअर लिंक को एडजस्ट करने के लिए कंपनी इसमें दे रही है जैक सिस्टम, जिससे कि आप लोअर लिंक को एडजस्ट कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें आपको थ्री पॉइंट लिंकेज मिल जाते हैं ऑटोमेटिक सेंसिंग के साथ में। देख सकते हैं यहाँ पर टॉप लिंक फंसाने के लिए सिंगल कंट्रोल वाल्व का यूज़ किया गया है ट्रॉली वगैरह यूज़ करने के लिए। साथ में आप देख सकते हैं रात में काम करने के लिए सिंगल हेलोजन टाइप की हेडलाइट का यूज़ किया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं पीछे रिफ्लेक्टर वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाता है। इस तरफ आपको देख सकते हैं आइसर का लोगो देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों इसमें आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के फीचर्स यूज़ किए गए हैं। बात कर लेते हैं इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी की। सोलह सौ किलोग्राम की लिफ्टिंग कैपेसिटी के साथ में इस ट्रैक्टर पर अगर बात की जाए पीटीओ एचपी की, तो इसमें आपको सिंगल स्पीड 540 चक्कर के साथ में 28.1 एचपी की पीटीओ पावर देखने को मिल जाती है। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें इसी तरह के नए नए वीडियोस देखने के लिए।